नमस्कार दोस्तों, चाहे आप homeopathic medicine online purchase करें या फिर आप होम्योपैथिक फार्मेसी से जाके ख़रीदें, दो सवाल हर मरीज़ के मन में ज़रूर आते हैं। पहला सवाल कि भैया दवा जर्मन लें या इंडियन लें, और दूसरा सवाल कि homeopathic medicine जो मिलती हैं उसमें बहुत सारी कंपनी दवा बनाती हैं, तो best homeopathic company कौन सी है जिसकी दवा हमें परचेज़ करनी चाहिए। अब देखिए, इन सवालों के जवाब हर मरीज़ के हिसाब से अलग हो सकते हैं, पर इस वीडियो को बनाने का मकसद है उन मरीज़ों की मदद करना जो कुछ कम पैसों में अपने परिवार का इलाज करना चाहते हैं और होम्योपैथी से अच्छे इलाज की अपेक्षा करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि बात समझ में आए तो थम्स अप दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए जुड़ते हैं और होम्योपैथी की इमेज इंप्रूव करते हैं। तो देखिए, इस वीडियो को मैंने स्पेशली उन पेशेंट्स के लिए बनाया है जिनके लिए दवा की quality और साथ में थोड़ी सी दवा की कम cost ज़रूरी है। कुछ लोग ऐसे पेशेंट्स हैं, कुछ ऐसी फैमिलीज़ हैं जो उतना ज़्यादा पैसा दवा पर खर्च नहीं कर सकती, लेकिन उनके लिए दवा की अच्छी quality मिलना उनका हक है। तो ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए बनाया गया है कि अगर आप परेशान हैं तो परेशान मत होइए, homeopathic medicine सस्ती हैं, महंगी नहीं है, आप आसानी से ले सकते हैं, आप रेगुलरली खा सकते हैं, आपको फ़ायदा मिलेगा। पर एक कहीं ना कहीं दवा की quality के संग भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो और आपके पैसे की भी कुछ बचत हो, ये आपका हक है, इसीलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो में सवाल का जवाब देते हैं, जर्मन वर्सेस इंडियन। बहुत सीधी सी बात है, जर्मन मेडिसिन लेंगे तो जर्मन मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग आउट ऑफ इंडिया होती है, जर्मनी में होती है, कहीं भी और हो सकती है। वहाँ से इंडिया में लाई जाएगी, इंपोर्ट करी जाएगी, तो उस पर इंपोर्ट ड्यूटी और टैक्सेशन लगेंगे लगेंगे, तो वो दवाइयाँ ऑब्वियसली आपके लिए थोड़ी सी ज़्यादा costly होंगी as compare to Indian medicine. लेकिन अब जो दवाइयाँ इंडिया में बन रही हैं उन पर टैक्सेशन अलग तरह का लगता है, इस वजह से वो दवाइयाँ कंपैरेटिवली थोड़ी सी सस्ती होती हैं। दवा की quality as a doctor मैं बताऊं लगभग लगभग सेम होती है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है उन्नीस बीस का, ज़्यादा कुछ नहीं। दवा लगभग लगभग सेम है, वो बस आपकी सोच है कि आप क्या सोचते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स को लगता है भैया जो homeopathic medicine है तो जर्मनी की ही है तो जर्मनी से ही ले लेते हैं। अरे भैया ऐसा नहीं है, आज के समय में इंडिया एक बहुत बड़ा हब बन चुका है होम्योपैथी का। जितने मैन्युफैक्चरर्स इंडिया के अंदर हैं टोटल, उतने टोटल के मुकाबले ऑल ओवर वर्ल्ड लेवल पे मैन्युफैक्चरर आपको नहीं मिलेंगे। तो आप खुद समझ लीजिए कि कितनी ज़्यादा होम्योपैथिक जो इंडियन पॉपुलेशन है कितनी homeopathic medicine खाती है। और मैं बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो यहाँ इंडिया से दवाइयाँ एक्सपोर्ट करते हैं टू अदर कंट्रीज़। हालांकि ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर आप दोनों दवाइयाँ इंडियन भी अपने जीभ पर टपकाएँ और उसके बाद आप जर्मन मेडिसिन जो है उसे भी लें, तो दोनों ड्रॉप्स जो आपके टंग को टच करेंगे आपको महसूस हो जाएगा कि अल्कोहल परसेंटेज की जो quality है या अल्कोहल की जो quality है वो जर्मन मेडिसिन की थोड़ी हल्की है as compare to Indian medicine. Indian ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है, जर्मन हल्की सी कम रहती है, वो जर्मन ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस होती है, इंडियन थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। ये एक डिफरेंस आपको हमेशा महसूस होगा, कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। इसमें एक जो चीज़ है, एक जो पहलू है वो आपको पता होना चाहिए कि देखिए होम्योपैथिक मेडिसिन्स को के जो सोर्सेज हैं, आप कोई सी भी दवा लें, नक्स वोमिका लें, लाइकोपोडियम लें, चेलिडोनियम लें, बर्बरिस लें, कोई भी दवा लें, उसके सोर्सेज होम्योपैथिक फार्माकोपिक लेबोरेटरी जो गाजियाबाद में है उसकी तरफ से बिल्कुल निर्धारित हैं कि यही सोर्सेज हैं, यहीं से आपको लेना है। तो चाहे दवा जर्मनी बनाए, जर्मन मैन्युफैक्चरर्स बनाए या इंडियन मैन्युफैक्चरर्स बनाए, सोर्स सेम रहेगा। तो सोर्स सेम रहेगा, दवा सेम रहेगी। थोड़ा सा पैसे में डिफरेंस आ रहा है टैक्सेशन की वजह से और बाकी इंपोर्ट ड्यूटी की वजह से। quality लगभग लगभग सेम होती है, उन्नीस बीस का अंतर है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो इस मिथ को अपने दिमाग से निकाल दीजिए। अब अगला सवाल उठता है, best homeopathic medicine का ब्रांड कौन सा है। देखिए, अब बेस्ट ब्रांड को चुनने का हक आपका तो है, लेकिन उसके पीछे कौन से फैक्टर्स हैं, आप अपने लिए बेस्ट ब्रांड किसे चुनेंगे, ये सवाल का जवाब आपको मिलना ज़रूरी है। मेरे, मेरी क्या चॉइस है उससे मैटर नहीं करता, आपके हिसाब से कौन सा बेटर है, क्या क्या फैक्टर्स हैं। सबसे पहले हो गई भैया कॉस्टिंग कि कितने पैसे की मिल रही है। दूसरा availability की जो दवा आपको चाहिए वो कंपनी बना रही है या नहीं बना रही है। तीसरा stock कि जो आपका फार्मासिस्ट है, लोकल एरिया की जो फार्मेसी है, होम्योपैथिक शॉप है, वहाँ पे अवेलेबल है या नहीं है। चौथी हो गई आपकी quality कि भैया quality कैसी है। तो अगर आप इस तरह से बात करें तो समझने की कोशिश करिए भाई। देखिए कॉस्टिंग, आप जर्मन मेडिसिन लेंगे कॉस्टिंग ज़्यादा होगी, इंडियन मेडिसिन लेंगे कॉस्टिंग थोड़ी सी कम आएगी, ऑब्वियस बात है। फ़र्क हालांकि ज़्यादा ही आता है, थोड़ा सा नहीं आता, ज़्यादा ही आता है। अब ये जो फ़र्क है ना, ये कुछ लोगों के लिए मैटर नहीं करता। आप सपोज करिए आपके लिए पैसे की वैल्यू बहुत ज़्यादा नहीं है दवा के लिए, आपको चाहिए quality मेडिसिन, बिल्कुल मुझे टिप टॉप quality मेडिसिन चाहिए, तो आप क्या करेंगे, डॉक्टर रेकवेग लेंगे। भैया ऐसा नहीं है, उसके अलावा भी ब्रांड्स हैं। आप एस बी एल प्रेफर करिए, आप शॉप डब्ल्यू एस I prefer करिए, आप एडल प्रेफर करिए। आप उससे थोड़े से कम पैसे में और बेटर ब्रांड चाहते हैं, आप बीजन प्रेफर करिए, बहुत अच्छा ब्रांड है। डॉक्टर भार्गव सौ साल पुराना ग्रुप है, डॉक्टर भार्गव कितने सालों से मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। बहुत सारे डॉक्टर्स अपने ओपीडीज़ के अंदर डॉक्टर भार्गव की मेडिसिन यूज़ करते हैं, quality के संग कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। थोड़े से पैसे कम है पर quality के संग कहीं कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। तो अब आप समझ लीजिए कि कॉस्टिंग ज़्यादा फर्क नहीं आएगा, उन्नीस बीस का फ़र्क आएगा, बस केवल आपकी चॉइस है कि आपको कॉस्टिंग के हिसाब से कौन सा ब्रांड चूज़ करना है। अब आ जाइए availability की, भाई हमें जो दवा चाहिए वो ऐसा कौन सा फार्मे फार्मेसी है, मतलब मैन्युफैक्चरर है जिसके पास सब दवा अवेलेबल है। अब देखिए मैक्सिमम मैन्युफैक्चरर्स बहुत सारी मैक्सिमम दवाइयाँ बनाते हैं, लेकिन अगर आप लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरर्स की बात करेंगे, डॉक्टर रेकवेग पे सब दवा अवेलेबल है, विलिमर शुआवे पे सब दवा अवेलेबल है, एडल पे भी मैक्सिमम दवाइयाँ हैं। उसके बाद एस बी एल बहुत सारी दवा, लगभग लगभग सब दवा एस बी एल बनाता है। उसके अलावा अगर आप रैंकिंग के हिसाब से देखें, बी जैन हो गया, डॉक्टर भार्गव हो गया, न्यू लाइफ हो गया, और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं। तो जो टॉप फाइव की अगर आप बात करेंगे तो टॉप फाइव कौन से हो गए आपके, डॉक्टर विलिमर भाई S B L, Schwabe, doctor Reckeweg, Bigen and Bhargava Phytolabs यानी डॉक्टर भार्गवा, ठीक है। तो ये पांच ब्रांड्स हैं, आप इनके पास लगभग लगभग सारी मेडिसिन आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो वो आपकी मर्जी है कि आपको कौन सी दवा चाहिए। अगर एक ब्रांड पे नहीं है दूसरे से ले लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आ गई बात भाई जो आपका stock है, जो आपका नियर बाय फार्मेसी है जहाँ से आप दवा लेते हैं उसके पास कौन सी दवा अवेलेबल है। अब देखिए ये डिपेंड करता है कि जो फार्मेसी का ओनर है ना, उसे जो परसेंटेज है, वो जो बिजनेस, भाई हर कोई बिजनेस चला रहा है, तो जो जिसमें परसेंटेज उसे ज़्यादा मिलेगी उस ब्रांड की दवा वो रखेगा, बहुत नॉर्मल सी बात है। हालांकि कुछ लोग ऐसे होते हैं भाई मैक्सिमम फार्मेसी में डॉक्टर रेकवेग की दवा मिलती ही मिलती है। उसका रीज़न है कि लोग मांग के नाम से लेके जाते हैं कि हमें डॉक्टर रेकवेग की चाहिए, तो वो लोग रखते हैं। उसके अलावा जो इंडियन ब्रांड्स हैं जिसमें डिस्काउंट परसेंटेज ज़्यादा मिलती है, मार्जिन ज़्यादा होता है, वो उसकी दवा रखते हैं। पर अगर आपके हिसाब से आपको इस पर्टिकुलर ब्रांड की चाहिए, आप उससे कहेंगे तो वो मंगा के देगा, उसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, वो नहीं देगा कोई और देगा। तो लेकिन कोई पर्टिकुलर को प्रेफर करना है तो आप उस कंपनी से वेबसाइट पर ऑर्डर करके मंगा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही डायरेक्टली फार्मेसी वाले से कहिए वो मंगा देगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आ जाइए quality के हिसाब से कि भाई quality एज अ डॉक्टर अगर आप मुझसे पूछेंगे तो देखिए आप जो आ, मैंने जैसे बता चुका हूँ कि जर्मन मेडिसिन की एक ड्रॉप टंग पे डाली है और इंडियन की डाली है, अल्कोहल परसेंटेज में फ़र्क आएगा। इंडियन ज़्यादा स्ट्रांग होगी, जर्मन हल्की सी लाइट होगी। इतना तो फ़र्क आपने खुद भी महसूस किया होगा, कोई बड़ी बात नहीं, ईमानदारी की बात है, ठीक है। तो अगर आप quality की बात करें तो ऑब्वियसली आपके हिसाब से जर्मन की quality बहुत अच्छी है। मेरे हिसाब से अगर मुझे दवाई यूज़ करनी है, मैं प्रेफर करूँगा W S I, Schwabe, S B L, doctor Bhargava और आपका बीजैन, इसके साथ में बैक्सन। तो ये पांच ऐसे ब्रांड्स हैं जो पांच ब्रांड्स मैं प्रेफर करने की कोशिश करूंगा। ऐसा नहीं मुझे बाकी ब्रांड से प्रॉब्लम है, बिल्कुल नहीं है। न्यू लाइफ बहुत अच्छा ब्रांड है, मेडिसिन है, लॉर्ड्स है, वीजल है, एम डी लैब्स है। इसके अलावा इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं जैसे बॉयरॉन हो गया, बोरेक एंड टेफल हो गया, एडल हो गया। तो ब्रांड्स की कोई कमी नहीं है, कोई लिमिट नहीं है। अगर आप वैसे पूछेंगे quality के हिसाब से तो हम कहेंगे भाई quality के हिसाब से टॉप नॉच। अगर आप मुझसे पांच पूछेंगे तो मैं आपसे कहूँगा सबसे पहले हो गई विलिमर श्वाबे, number two is doctor Reckeweg, number three is S B L, number four is B Jain and number five is doctor Bhargava. तो इस वीडियो में मैं सिर्फ ये कहना चाहता था कि देखिए अगर पैसे कम हैं तो भी दवा की आपको अच्छी मिलेगी, quality अच्छी मिलेगी, पैसे कम खर्च होंगे। चॉइस आपकी है, आपकी चॉइस होनी चाहिए, आप जिससे दवा खरीद रहे हैं उसकी चॉइस नहीं होनी चाहिए। वो आप चूज़ करिए आपको कौन सी कंपनी की दवा खरीदनी चाहिए, ठीक है। आप चाहें तो वहाँ से ना लेना चाहें आप ऑनलाइन परचेस करिए। सब इन जितनी भी मैंने आपको कंपनीज के नाम बताए हैं सबके वेबसाइट पर दवा अवेलेबल है, आप वहाँ से मंगा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो कुल मिला के इन शॉर्ट बहुत सारी कंपनी है, बहुत सारे ब्रांड है, मेडिसिन की quality भी है, मेडिसिन की availability भी है, मेडिसिन की कॉस्टिंग भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो अपने हिसाब से चूज़ करिए आपके लिए बेस्ट ब्रांड कौन सा है। तो I hope कि इस वीडियो में मैंने शॉर्ट में बहुत सारी बातें बताई हैं, आपको इससे कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा, कहीं ना कहीं ब्रांड चूज़ करने में फ़ायदा होगा। मेरी तरफ से इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो समझ में आई हो तो थम्सअप ज़रूर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी मेरी तरफ से इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नमस्कार, थैंक यू.